हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel learning about agriculture में। तो हमने पिछले वीडियो में प्रेजेंट इंडेफिनिट tense के बारे में स्टडी की थी। आज हम बात करने वाले हैं नंबर टू जो tense है हमारा प्रेजेंट continuous tense. आज हम प्रेजेंट continuous tense सीखेंगे। बात करते हैं प्रेजेंट continuous tense के फॉर्मूले की। तो फॉर्मूला होता है इसका दोस्तों सब्जेक्ट प्लस हेल्पिंग वर्ब होती है is are am plus main verb के साथ I N G लगा देते हैं। तो ये स्ट्रक्चर हो गया इसका। एग्जाम्पल, फर्स्ट एग्जाम्पल है I am preparing tea. तो आई इसके अंदर सब्जेक्ट हो गया, एम हेल्पिंग वर्ब हो गई, मेन वर्ब प्रिपेयर इसके साथ I N G लगा हुआ है। सेकंड एग्जाम्पल है the govern the government is planning to invest millions of dollars in urban infrastructure this year. तो ये सेकंड एग्जाम्पल हो गया। वर्ड्स की बात करते हैं जो प्रेजेंट कंटिन्यूअस के सेंटेंस बनाए जाते हैं उनमें ये वर्ड अपने को देखने को मिलते हैं, जिसे हम पता लगा सकते हैं कि प्रेजेंट कंटिन्यूअस का सेंटेंस है। तो वो वर्ड्स हैं now, nowadays, at the moment, this day, this day, this second, this year. जैसे सेकंड नंबर एग्जाम्पल में आपको दिस ईयर दिखाई दे रहा है। प्रेजेंट continuous tense में जो काम अभी कर रहे हैं हम प्रेजेंट, एट प्रेजेंट, उसी का जिक्र होता है सिर्फ, जो अभी भी इनकम्प्लीट नहीं हुआ है। जैसे मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, ये काम अभी भी कंटिन्यूसली जारी है, कंप्लीट नहीं हुआ है। तो प्रेजेंट continuous tense में जो काम अभी हम कर रहे हैं उसी का जिक्र होता है जो कंप्लीट नहीं हुआ है। आगे बात करते हैं हम प्रेजेंट continuous tense में ड्यूरेशन नहीं होती है, मतलब कोई गैप नहीं होता है, कंटिन्यूसली कंटिन्यूसली चलता रहता है काम। इस tense में स्टेट verbs नहीं लिखी जाती। स्टेट verbs होती है उनके साथ आईएनजी फॉर्म हम यूज़ नहीं कर पाते हैं प्रेजेंट continuous tense में। स्टेट वर्ब कौन कौन सी है जान लेते हैं। See, hear, know, love, like, hate, dislike, forget, taste, adore यानी पसंद करना, remember, belong, understand, feel, smell, look, seem, appear और डिटेस्ट यानी डिसलाइक करना। नोट, स्टेट वर्ब के साथ कभी भी आईएनजी फॉर्म नहीं लगता है दोस्तों, ये आपको याद रखना है। एग्जाम्पल देखते हैं।
I am hate this food तो I am hate के साथ I N G नहीं लगा सकते क्योंकि हेट एक स्टेट वर्ब है। Example number two I am remember your name तो रिमेंबर स्टेट वर्ब है, वापस इसके साथ I N G नहीं लगेगा। अब बात करते हैं proverbs यानी कहावतों के बारे में। कहावतों के लिए कौन सा tense यूज़ करते हैं? तो हम बात करते हैं proverbs के लिए proverbs के लिए प्रेजेंट इंडेफिनिट tense का यूज़ करते हैं। वो कभी भी प्रेजेंट continuous tense में नहीं लिखी जाती, जितनी भी कहावतें हैं। आगे हम एग्जाम्पल देखेंगे proverbs के। Example number one two and two makes four तो मैक्स है, इसके साथ एस लगा है तो ये इंडेफिनिट tense की बात हो गई। Blood is thicker than water जो ब्लड है वो वाटर से गाढ़ा होता है। तो इज़ का यूज़ हो गया इसके अंदर। Avarice is root cause example number three avarice is root cause of all evils जो लोभ है वो सारी बुराइयों की जड़ है। नंबर फोर proverb हो गई a rolling stone a rolling stone gathers no moss इसका अर्थ होता है दोस्तों कि एक घूमता हुआ व्यक्ति कुछ हासिल नहीं कर सकता। Thanks for watching video. Please subscribe the channel and like the video. Thank you friends.